Hello friends, welcome to my cooking blog. तो आज हम बनाने वाले हैं Rajasthani Gatte Ki Sabji, जो कि सबकी फेवरेट होती है और राजस्थानी ढाबे पे वगैरह में आपने खाई होगी, तो ये हम घर पे ही बना लेंगे आज। ये खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है। इसको आप राइस रोटी के साथ या तो फिर आप इसको पराठे के साथ खा सकते हो। तो वो बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है एक कप बेसन, हाफ टी स्पून यहाँ पे मैं अजवाइन ऐड कर रही हूँ। इसमें इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून जितना यहाँ पे हम हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। साथ ही में यहाँ पे थोड़ी सी कसूरी मेथी हम ऐड कर रहे हैं और यहाँ पे हम डाल देते हैं वन टीस्पून जितना ऑयल मोइन के लिए। अच्छे से सारी चीज़ों को हाथों से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि जो ऑयल है वो हर एक कण में लग जाए और अच्छे से ये हमारे बेसन में हर एक कण कण में इसका मोइन लग जाए। इसको अच्छे से इस तरीके से मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम यहाँ पे एक अच्छे से सॉफ्ट, मीडियम सॉफ्ट यहाँ पे आटा गूंद के रेडी कर लेंगे। इस टाइम पे ध्यान रहे कि आपको एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाल देना है, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाना है और इसको इसी तरीके से आटे को इकट्ठे करते हुए अच्छे से इस तरीके का मीडियम सॉफ्ट आपको डो यानी कि आटा गूंद के रेडी कर लेना है। अभी हाथ में थोड़ा सा ऑयल लेने के बाद आपको इसको अच्छे से इस तरीके से मसलना है, जिससे क्या होगा कि आपके हाथ में ये बेसन बिल्कुल चिपकेगा नहीं और ये अच्छे से एकदम परफेक्ट बन जाएगा। तो इसी तरीके से अच्छे से इसको एक मिनट के लिए आप हाथों की मदद से इस तरीके से कंटिन्यूस इसको हम मसल लेंगे। तो आप देख सकते हो ये बिल्कुल परफेक्ट हमारा आटा बन के रेडी है। अभी इसमें से हम इस तरीके से सेम चार पोर्शन करके निकाल लेंगे, रेडी कर लेंगे। अभी इसको या तो आप इस तरीके से हाथों की मदद से सिलेंडर शेप दे देंगे और हाथों में इस तरीके से आप कर सकते हो। अदरवाइज आप इसको हमारा जो चॉपिंग बोर्ड होता है उस पर इस तरीके से आप शेप दोगे तो ये परफेक्ट एकदम शेप बनेगा। तो इस तरीके से मैंने चॉपिंग बोर्ड का यूज़ किया हुआ है। पर अगर आपके पास चॉपिंग बोर्ड ना हो या तो फिर आपको हाथों से अच्छा लगे तो आप हाथों की मदद से भी कर सकते हो। तो इसी तरीके से इतनी मैंने साइज़ रखी है मीडियम और थिकनेस भी इतनी रखी है। तो सारे के सारे सेम तरीके से हम इस तरीके से हाथों से चलाते हुए लास्ट में जो उसका एज होते हैं उसको अच्छे से इस तरीके से हम हमारे चॉपिंग बोर्ड पे शेप करके परफेक्ट शेप बना के रेडी कर लेंगे। तो एकदम आसान तरीके से ये रेडी हो जाता है। तो कोई भी ये बना सकता है, ये बनाने में ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होगी। और ये खाने में आप यकीन मानिए इतनी लाजवाब बनती है कि अगर आपने एक बार बना लिया तो घर वाले आपको बार-बार बनाने को यही सब्जी बोलेंगे।
और अगर आपके घर में कोई सब्जी भी ना हो तो भी आप ये बना सकते हो, क्योंकि क्या है इसमें कोई सब्जी की ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं पड़ती। इवन इसमें हम टमाटर का यूज़ भी नहीं करने वाले, तो उसकी भी ज़रूरत इसमें नहीं पड़ती। तो आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने चार इस तरीके के सिलेंडर शेप बना लिए। मैंने पहले से ही पानी गर्म करने के लिए रख दिया था, तो इसमें एक उबाल भी आ गया है। तो अभी इसके अंदर हम डायरेक्ट हमारे ये वाले गट्टे डाल देंगे और इसको ढक के हम 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसको पका लेंगे। तब तक हम यहाँ पे ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज ले ली है, उसको मैंने पहले से ही इस तरीके से छील के ले, ले लिया है और इसको अच्छे से हम बारीक इसको चॉप करके रेडी कर लेते हैं। तो अभी यहाँ पे हम ग्रेवी का तड़का कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने वन टेबलस्पून ऑयल ले लिया है, उसको अच्छे से हम गर्म होने देंगे। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम राई और जीरा को अच्छे से चटका देंगे। इसी के साथ हम यहाँ पे डाल देते हैं वन पिंच हींग और साथ ही में यहाँ पे हम डाल देते हैं थोड़ी सी लहसुन की चटनी और साथ ही में यहाँ पे हम ऐड कर देंगे अदरक और मिर्च की पेस्ट। सारी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से इस तरीके से इसको तेल में हम गरम तेल में अच्छे से इस तरीके से चला लेंगे, जिससे क्या है कि इसमें कच्चापन नहीं रहेगा और कच्चा टेस्ट भी नहीं आएगा। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज जो चॉप्ड करके रखी थी, साथ ही में एक हरी मिर्च को भी चॉप्ड कर लिया था। यहाँ पे ऐड कर देंगे, अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे हम ड्राई मसाले डाल देते हैं, स्वाद अनुसार नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पे डेढ़ चम्मच छोटे मैं डाल रही हूँ हरा धनिया पाउडर, यानी कि वन एंड हाफ टी स्पून। थोड़ी सी यहाँ पे मैं कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ, तो उसको अच्छे से हम इस तरीके से मिक्स कर लेते हैं। सारे मसालों हमने ऐड कर दिए मसाले। अभी इसको एक से दो मिनट के लिए हम ढक के पका लेंगे, जिससे इसमें कच्चापन ना रहेगा। तो इसको एक से डेढ़ मिनट तक ये पकेगा, तब तक हमने यहाँ पे हमारे इस तरीके के गट्टे को मीडियम साइज़ में चॉप्ड कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इतनी साइज़ इसकी रखी है, ना ही ज़्यादा छोटी ना ही ज़्यादा बड़ी। और आपको भी इसको बहुत ज़्यादा एकदम पतला नहीं इसको कट करना है, वरना ये एकदम टूट जाएंगे क्योंकि एकदम सॉफ्ट है। तो इस तरीके से सारे गट्टे को मैंने चॉप्ड करके रेडी कर लिया है। अभी यहाँ पे हमारी ग्रेवी देख लेते हैं। तो ये आप देख सकते हो अच्छे से ये पक गई है। अच्छे से इसको हम एक बार मिक्स कर लेते हैं। अभी इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे ऐड कर देंगे दही। तो दही को मैंने अच्छे से यहाँ विस्कर की मदद से फेंट लिया है। तकरीबन यहाँ पे मैंने एक कप दही ले ली है। तो ये ना ही बहुत खट्टी है, ये मीडियम खट्टी दही है, ज़्यादा खट्टी वाली नहीं है। आप देख सकते हो एकदम क्रीम फॉर्म में आ गई है। इसको अच्छे से आप फेंटोगे तो ये यही फॉर्म में आ जाएगी।
डालने के बाद इसको कंटिन्यूस चलाएंगे, जिससे क्या होगा कि ये दही फट नहीं जाएगी, इसलिए इसको कंटिन्यूस चलाओगे तो ये अच्छे से एकदम ग्रेवी, एकदम ग्रेवी फॉर्म में आ जाएगी। तो ये अच्छे से इसको हमें मिक्स करते रहना है कंटिन्यूस, तकरीबन आधे मिनट के लिए इसको हम इसी तरीके से मिक्स करते जाएंगे ताकि ये मसाले और प्याज वगैरह के साथ अच्छे से ये मिक्स हो जाए। आप देख सकते हो एकदम ऑयल भी ऊपर आने लगा है। इस टाइम पे यहाँ पे मैंने जो गट्टे बॉईल किए थे उसका पानी था, उसका मैंने यहाँ पे वापस से यूज़ कर लिया है। तो एक कप यहाँ पे पानी ऐड कर देंगे। तो ये मैंने गट्टे का बॉईल किया हुआ पानी ही यूज़ किया हुआ है। अच्छे से इसको वापस से मिक्स कर लेंगे पानी, ताकि अलग ना हो जाए दही से। अच्छे से मिक्स करेंगे, आप देख सकते हो एकदम ऑयल ऊपर आ गया है। अभी इसको ढक के हम उबाल आने देंगे। साथ ही में यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अभी इसको गरम मसाला डालने के बाद मिक्स करने के बाद इस, इसमें एक उबाल आने देंगे। जब उबाल आ जाए तभी हम यहाँ पे हमारी गट्टे है उसको यहाँ पे हम ऐड करेंगे। तो अभी आप देख सकते हो अच्छे से इसमें उबाल आ गया है। तो इस टाइम पे अभी हम सारे गट्टे को इसमें अंदर ऐड कर देंगे। अच्छे से इसको गट्टों के साथ हमारी ग्रेवी को मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अभी इसको हम ढक के पका लेंगे तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए। तो इसको हम ढक दे रहे हैं और दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हो अच्छे से एकदम ये हो गई है। तो बस हमारी सब्जी बन के बिल्कुल रेडी है। अगर आप चाहो तो इसके ऊपर बटर घी भी डालना चाहो तो डाल सकते हो। इसको सर्व करने के बाद आप रोटी, चपाती, चावल के साथ, आप जिसके साथ अच्छा लगे उसके साथ खा सकते हो। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताएगा। आप इसको ट्राई कीजिएगा। अब मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।